यह जरूरी नहीं होता है जो देश सुपर पावर है वहां रहने वाले लोग भी खुशाल हो अर्थ शास्त्र के अनुसार किसी देश के अमीर होने का पता इस बात से लगता है कि उस देश का नागरिक और सतिन कितना कमा लेता है जिसे वे अपनी सबी जरूरत को पूरा कर सके वैसे तो लोगों का मानना है कि करिबन 45,000 डॉलर की प्रतिव्यक्ति आई के साथ अमेरिका दुनिया का सबसे अमीर देश है लेकिन कुछ देश ऐसे भी है जो प्रतिव्यक्ति आमें अमेरिका से भी रही से आए देखे कौन से देश अमेरिका से भी जादा खुश्याल और अमीर है पहला है कतर यह देश दो मिलियन से भी कमा बादी वाला है इस देश की कुल जुडिपी 120 बिलियन डॉलर है इसलिए कतर दुनिया का सबसे अमीर देश है पेट्रोल के नियास से ही इसके 50 से फिस्दी कमाई होती है परिये टर और बैंकिंग से भी कतर काफी पैसा कमाता है दूसरा लंग्सबर्क लंग्सबर्क यूरोप का सबसे अमिर देश है इसे टेक्स हेवन मतलब करका स्वर्क भी कहा जाता है इसी वज़ा से दुनिया के कई अरपपती अपने देशों को छोड़ कर यहां बस गए ताके वह अपने देशों के करो से बढ़ सके तीसरा सिंगापुर एशिया का एक और अमिर देश में सिंगापुर भी शामिर है जो 63 दिवीपो का समो है यहां देश सबसे बड़ी आर्थिक केंद्रों वाले चार देशों में से एक है करीबन 5 मिलियन जनसंक्या वाले इस देश की अधिकतर आबादी बहुत धर्म को मानती है चोता है नॉर्वे इस देश में 5 मिलियन लोग बसते है जीडिपी के उन्चे स्तर के कारण यह दुनिया के सबसे धनवान देशों में से एक है इस देश के अर्थव्यवस्ता नेचरल गैस और तेल पर निर्भर करते हैं यह दुनिया के सबसे सुरक्षित देशों में भी शामिल है पाच्वा है ब्रुनेडो दार इसलाम पूर्वी दक्षिन एशिया का एक और धनवान देश है गैस और कच्चे तेल के निर्यास से ही इसकी आई का दिकांश हिस्सा आता है पाच लाग से भी कम आबादी वाले इस देश को सबसे कम आबादी वाले देशों में भी गिना जाता है आकर यह है होंग कॉंग दुनिया भर के निवेशों के लिए होंग कॉंग एशिया के सबसे पसंदिदा जगों में से एक है चीन में रक्षा और सुरक्षा प्राप्त हंकों की मुद्रा अलगी है साथ ही यह दुनिया के सबसे महंगा देश है NMN News की रिपोर्ट